बारत शिलंका कोलकता टेस्ट ड्रॉ हो चुका है मगर क्रिकट टेमियों के जहन में इस मैच को नहीं जीत पाने के टीस अब भी है और वो भी तब जबकि टीम इंडिया ने शिलंका के साथ बनलेबाजों को पवेलियन भेज दिया था लेकिन हम यहाँ आपको बताने जा रहे हैं कि शिलंका के साथ खिलाडियों के आउटफोने के पीछे सिर्फ गैंदबाजों का हाथ नहीं था बलकि स्टेडियम में मौझूद हर शक्स ने विकेट लेने के लिए जीत और मेहनत की और यह सब हुआ कप्तान विराट कोली के इशारे पर जब शिलंका की टीम दूसरी पारी में बैटिंग के लिए आई तो पहले ही ओबर में शिलंका को पहला जटका लग गया इसके बाद कप्तान विराट कोली ने इस्टेडियम में क्राउड की तरफ इशारा करते वे कहा कि वो भी साते हैं और गैंदबाज के साथ-साथ वो भी बिल्लेबाज की तरफ जाए यहीने विराट कोली ने इशारा करते वे ये भी कहा कि उन्हें कुछ नहीं सुना दिया रहा इसलिए फैंस और जोर से गैंदबाज को चियर करें थाकि मैच को अपने पक्ष में मोड़ा जा सेके बस फिर क्या था विराट का अशारा मिलते ही फैंस के साथ मिलकर गैंदबाजू ने मैच का रुख ही पलड़ दिया और एक के बाद एक लंका के साथ विकेट गिरा दिया वो तो खराब लाइट ने लंका को बचा लिया नहीं तो इस मैच में बड़ा रिकॉर्ड बनना तय नज़र आ रहा था फ्लेम मीडिया रिपोर्ट